सिंबा और अकासा को सताया एविक्षन का डर कौन होगा बेघर टीवी रियालेटी शो बिग बॉस सीजन 15 में इस वीकेंड का वार घर से बेघर होने वाला सदस्य कौन बनता है इसको लेकर दर्शकों और फैंस के बीच चरचा शुरू हो गई है वहीं घर के सदस्य आपस में भी इस वीशे पर बात करते हुए नजर आये हैं अफसान खान, शमिता शेटी और राजीव से ये पूछती नजर आई कि तीन नॉमिनेटेट सदस्यों सिंबा, अकासा और विशाल में से इस हफते कौन बेघर होने वाला है हलाकि किसी ने भी घर से बेघर होने वाले सदस्य के नाम पर अपनी भविशिवानी नहीं की है लेकिन जिस तरह से बिग बॉस के घर के बाहर फैंस और दर्शकों के बीच सोशल मीडिया पर चर्चा हो रही है वो ये है कि सिंबा और अकासा में से कोई एक बेघर हो सकता है वहीं दूसरी तरफ अगर सिंबा और अकासा की बात की जाए तो सिंबा और अकासा को भी एविक्शन का डर सता रहा है जो उनके चेहरे पर साफतार पर दिखाई भी दे रहा है अकासा हर मुद्दे पर स्टैंड लेते नजर आ रही है और वो प्रतीक से ये कहते नजर भी आई है कि हो सकता है ये उनका आखरी हफता हो वहीं सिंबा भी ये कह चुके हैं कि वो नॉमिनेटेड है और हो सकता है कि वो इस बार घर से बेघर होने वाले सदस्य बन जाए लेकिन वो किसी को इसके लिए जिम्मेदार नहीं ठहराएंगे और एविक्षन के लिए वो पूरी तरह से तयार बैठे हैं वहीं दूसरी तरफ अगर वोटिंग ट्रेंड्स की बात करें तो वोटिंग ट्रेंड्स का इशारा कुछ और ही दर्शा रहा है हलाकि विकेंड कवार के दिन गर से बेघर होने वाले सदस्य के तौर पर शो के होश्ट सल्मान खान किसके नाम का एलान करते हैं ये आने वाले वक्त में ही पता चल पाएगा लेकिन अगर शो को कंटेंट देने के हिसाब से बात की जाए तो सिंबा और अकासा का नाम दर्शकों और फैंस के बीच बेखर होने वाले सदस्यों की सूची में सुर्खियों में बना हुआ है ये कहना गलत नहीं होगा बिग बॉस से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहे हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक रिया कमेंट्स के जरीए हम तक जरूर पहुचाएं